तो गाइस आज की वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं एक ऐसे सेक्टर के बारे में जो बहुत क्रूशियल रोल प्ले करता है दूसरे सेक्टर्स में, बट इसकी बात बहुत कम की जाती है या फिर कुछ लोग तो इसको होल्ड भी नहीं करते अपने पोर्टफोलियो में ये स्टॉक को। तो वही चीज है, तो ये सेक्टर है Power Sector. तो पावर के बिना आपकी दुनिया रुकी हुई है, मेरी दुनिया रुकी हुई है, पावर के बिना तो नहीं जी सकते, सिंपल सी बात है। ना मैं ये वीडियो अपलोड कर पाता, ना वो आप वीडियो देख पाते पावर के बिना, वही चीज है। तो पावर पे इन्वेस्ट करने क्रूशियल पॉइंट इसलिए बन जाता है क्योंकि पावर की डिमांड प्रेडिक्टेड है बहुत तेजी से बढ़ने के लिए आगे, क्योंकि हर एक चीज को पावर चाहिए होगी, कुछ भी चीज बढ़ेगी तो पावर चाहिए उसके लिए। तो वही चीज है, अगर इतनी अच्छी प्रेडिक्टेड डिमांड है तो अपन क्यों इन्वेस्ट ना करें उस पर। तो that's the deal. इसलिए मैं आज आया हूं आपको बेस्ट पावर स्टॉक्स बताने, तीन या चार होंगे और कुछ अगर मैं नहीं बताता हूं तो उसका रीजन मैं बता दूंगा, या फिर आपको लगे कि कुछ स्टॉक रह चुके हैं तो मेरे को बता देना, तो नेक्स्ट वीडियो में उसको कवर अप कर लेंगे अपन। That's the deal guys. Anyways guys, आज की वीडियो यहीं पे चालू करते हैं बिना टाइम बर्बाद किए, चलिए सीधा बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो गाइस आज के वीडियो में अपन मेनली डिस्कस करने वाले हैं पावर जनरेशन स्टॉक्स पे, और एक मैं डिस्ट्रीब्यूशन स्टॉक उठाऊंगा जो बेस्ट है कंपनी में, उसके अलावा मेरे को नहीं लगता इतना कॉम्पिटिशन उसको ज़्यादा मिलने वाला है। तो that's the deal. सीधा अपन टाइम बर्बाद किए बढ़ते हैं और जानते हैं कौन सी कंपनीज के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो फर्स्ट रहेगी एनटीपीसी, ऑफकोर्स डिस्कस करेंगे। Power Grid is the distribution company I was talking about. Adani Power पे अपन डिस्कस करेंगे और एनएचपीसी पे अपन डिस्कस कर सकते हैं, because एक रिन्यूएबल स्टॉक भी होना ज़रूरी है। मैं अडानी ग्रीन को इसलिए नहीं लिया, पी हाई है। टाटा पावर भी इसीलिए क्योंकि पी हाई है, बट एक टाटा पावर को एक कंसिडरेशन में लेंगे, मैं एक ही चीज़ के चक्कर में ज़्यादा उसको नहीं लूंगा, भले वही चीज़ है। जेएसडब्ल्यू एनर्जी को नहीं लेंगे अपन इतना, एंड अडानी एनर्जी सॉल्यूशंस तो बहुत हाई है, ये दोनों हाई पी पे ट्रेड करते हैं। That's why I have taken one two three four and fifth stock is just a bonus stock, मैं जिसके बारे में आपको बता दूंगा ऊपर ऊपर का। That's the deal. और एक ये स्टॉक बहुत अभी चर्चा में आ रहा है तो उसके बारे में थोड़ा ऊपर से डिस्कस करेंगे। टाइम बर्बाद किए सीधा बढ़ता है एनटीपीसी पे। तो एनटीपीसी और अडानी पावर में एक चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, दोनों का जो प्रॉफिट है ना, प्रॉफिट प्रॉफिट एंड लॉस में जो प्रॉफिट है ना वो सेम है, सेम। मैं आपको बता रहा हूँ, कुछ फर्क भी है, क्यों हो रहा है वो भी बता देता हूँ आपको। सबसे पहले स्टॉक का पी थोड़ा अंडर वैल्यूड है तो मैंने इसलिए लिया इसको, इंडस्ट्री पी से कम है, that's why. Date बहुत ज़्यादा है स्टॉक के पास, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो ठीक है, पेग रेशियो हाई है, ठीक है, अब हाई हो चुका है इसका पेग रेशियो थोड़ा सा। प्रॉफिट ग्रोथ is ओकेश, अपन मान लेते हैं अच्छा है। अभी आपको डिस्काउंट में तो नहीं मिल रहा है टॉप से, तो आप मत खरीदने जाना, एकदम तेज़ी से मत खरीदने पहुंच जाना। दस परसेंट का डिस्काउंट मिलने दो, मतलब आपको चार सौ रुपये में आने दो कम से कम स्टॉक को, तो आपको बाद में आप कंसिडर कर सकते हैं इसको खरीदना। एनीवेज डिविडेंड देता है ये कंपनी, how, ठीक है। और इसके बारे में फटफट फटफट ऊपर ऊपर के जानते हैं। जनरेशन में ये लोग नाइन्टी वन परसेंट रेवेन्यू कमा रहे हैं, ठीक है। और अगर अपन पावर प्लांट्स का पोर्टफोलियो देखें तो इनके पास है एटी नाइन प्लांट्स, तो capacity of seventy five giga, seventy six gigawatt.
मार्च 2024 में थी, अभी बढ़ चुकी है। कोल इनका सबसे ज़्यादा होता है, उसके बाद आता है इनका gas and liquid and then hydro and then renewable. Renewable जो है उसका एक आईपीओ आने वाला है, तो उसको अपन देख सकते हैं बाद में। आईपीओ आने वाला है इसलिए बहुत भग गई कंपनी। इसके पास लॉन्ग टर्म परचेज अग्रीमेंट्स बहुत अच्छे हैं क्योंकि गवर्नमेंट कंपनी है, इसके पास लॉन्ग टर्म परचेज अग्रीमेंट मिल ही जाना है इसको। Anyways that's a deal. Captive sources eight coal blocks है इनके पास, मतलब एट कोल माइंस है। कोल माइन, कोल ब्लॉक्स का मतलब कोल माइंस है इनके पास, जिससे ये लोग अपना निकाल लेते हैं। हाईएस्ट एवर कोल प्रोडक्शन इन्होंने निकाला है, representing 65% year on year. That's a good deal. Cash sourcing ये लोग करते हैं गेल के साथ, तो गेल एक इससे फायदा गेल को मिलता है, ठीक है। एनटीपीसी जितना ज़्यादा करेगी पावर, उससे गेल को फायदा मिलता है। गेल के बारे में भी नेक्स्ट डिस्कशन बना लेंगे अपन। Anyways high plant load factor, ठीक है, प्लांट लोड फैक्टर इन लोग 75% का अचीव कर पाए हैं, while all India was just 65%। ओ हो हो वाह, एक नंबर, मजा आ गई देख के। केपेक्स ये लोग प्लान किए थे 28,000 करोड़, तो उसमें 30,000 करोड़ अभी तक वापस से हो चुका है, सब वो डल चुका है। अब उससे जो कमीशन होता जाएगा तब तक होता जाएगा। एनीवेज आईओसी के साथ जॉइंट वेंचर बनाया था, जो बहुत अच्छी चीज़ है इन्होंने 650 मेगावाट का प्लांट बनाने के लिए, और रिन्यूएबल एनर्जी में लोग फोकस करने वाले हैं, 60 गीगावाट बनाने वाले हैं रिन्यूएबल को। एनीवेज टाइम बर्बाद के सीधा डिस्कस करेंगे अपन इसके अंदर के बारे में, ठीक है। तो now I am seeing that company के जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, ठीक है, उसमें ये जो प्रॉफिट आप देख रहे हो ना, मैं अडानी पावर से मैच करा दूंगा, जबकि अडानी पावर इससे आधी कंपनी है, you can say. हाँ, अडानी पावर इसके आधी एसेट्स वाली कंपनी है, बट अडानी ग्रीन और अडानी पावर को अगर मिला दे तो इससे बड़ी कंपनी है एनटीपीसी से वो। That's a deal. वो चीज़ बाद में डिस्कस कर लेंगे क्यों है। एनीवेज सेल्स देख रहे हैं अपन, इंक्रीजिंग ही रही है। पावर स्टॉक्स की सेल्स कभी गिरती नहीं है, सिंपल सी बात बता रहा हूँ। देखो इतना सा इंक्रीज हुआ बट इंक्रीज जरूर हुआ। एनीवेज ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी इंक्रीज हो रहा है, अपना नेट प्रॉफिट भी इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पे भी इंक्रीज हो चुका है अभी से ही। एनीवेज तो दैट्स अ गुड डील, वो चीज़ अच्छी रहती है। सेल्स आप नेगेटिव कभी देखोगे नहीं पावर स्टॉक में, अगर अच्छा पावर स्टॉक उठाया हो तो कभी नेगेटिव सेल्स नहीं मिलने वाली है। एनीवेज बैलेंस शीट में आपको बता रहा हूँ, इसके पास दो लाख पचास हज़ार नहीं साठ हज़ार करोड़ के एसेट्स हैं, दो लाख साठ हज़ार करोड़, इतनी बड़ी कंपनी है ये, समझ लो आप। एंड इसके पास जो 87,000 का सी डब्ल्यू आई पी चल रहा है अभी, दैट्स ऑल्सो गुड डील। आगे बढ़ते हुए अगर इन्वेस्टमेंट्स देखें वो भी बढ़ रहे हैं, सब बढ़ रहे हैं, बोरोइंग्स ठीक ठीक कंसिस्टेंट है ना, इतने टाइम से ठीक बढ़ रही है मतलब। बट एक चीज़ है, बोरोइंग्स बढ़ा रहा है ये तो वही है कि गवर्नमेंट कंपनी है, बोरोइंग्स बढ़ा रही है तो किससे बोरोइंग्स ले रही है, ऑफकोर्स जिससे लेनी ही चाहिए, तो वही चीज़ है। रिजर्व्स ग्रो कर रहे हैं, अच्छी बात है। एनीवेज तो मेरे को इससे ज़्यादा अट्रैक्टिव क्यों अडानी पावर लगता है, मैं आपको वो भी बताऊंगा, उसके भी रीजन्स है कुछ, तो वो भी जानेंगे अपन क्या रीजंस है। एनीवेज आगे बढ़ते हैं कैश फ्लोज पे अपन डायरेक्ट। कैश फ्लोज पॉजिटिव हो चुके हैं नेगेटिव होने के बाद, दैट्स अ गुड डील, क्योंकि ये लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं फिक्स्ड एसेट्स पे, तीस हज़ार करोड़ इन्वेस्ट किया, वेरी गुड भाई, एक नंबर। एनीवेज रेशियोज कंसिस्टेंट रहे हैं, that's a good deal. And promoters ने ओवर द क्वार्टर्स अभी ये होल्डिंग स्टेबल रखी है, पहले से कम कर दी है, but over, over the quarters F I I ने बढ़ाई भी है and over the quarters D I I ने गिराई भी है, ठीक है। तो मैं जान सकता हूँ एक चीज़ कि पब्लिक को तो ये लोग बढ़ाने ही नहीं दिए, तीन परसेंट पे बैठी थी, तीन परसेंट पे ही बैठी आज तक। वही चीज़ है, ईयरली भी अपन चेकआउट कर लेते हैं, तीन परसेंट मैक्स वो लोग पहुँच पा रहे हैं। ये अच्छी चीज़ है क्योंकि कंट्रोल पब्लिक के पास नहीं रहना चाहिए कोई कंपनी का, कोई भी कंपनी का कंट्रोल कोई बड़े इंस्टीट्यूशंस के पास रहना चाहिए, प्रमोटर्स के पास तो रहना ही चाहिए। तो ये है। अब मेरे को लग रहा है कि ये लोग फंड रेजिंग अब तो नहीं करेंगे क्योंकि इनको मेजॉरिटी स्टेक तो चाहिए, controlling stake I would say, ठीक है। कंट्रोलिंग स्टेक हमेशा इनको प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास चाहिए, वही चीज़ है। तो दैट्स अ डील। अभी गौर ये लोग रेज तो नहीं करने वाले पैसा, तो अब ये लोग धीरे धीरे ग्रो कर पाएंगे, वही चीज़ है। अभी ये लोग ये जॉइंट वेंचर और ये सब कर रहे थे, तो मैं बता देता हूँ आपको, दस गीगावाट का जॉइंट वेंचर, जॉइंट वेंचर कर रहे हैं ये लोग, ठीक है। वो जॉइंट वेंचर एन जी ई एल के साथ, वो जान लेते हैं अपन सबसे पहले क्योंकि जानना जरूरी है, अभी अभी आया ये, ठीक है। एन जी ई एल के साथ ये लोग दस गीगावाट का प्रोजेक्ट डालने वाले हैं, renewable projects. Oh my god, that's a big deal guys. और ये सब जानने के बाद अगर मैं बोलूँ कि इनका रिन्यूएबल एनर्जी आईपीओ ज़्यादा इससे वो रहेगा, क्यों रहेगा? क्योंकि थर्मल में लोग एफिशिएंटली ऑपरेट नहीं कर पा रहे हैं। जैसे इसका ओपीएम अच्छा खासा आ जा रहा है बट ठीक है, बट इनके इंटरेस्ट और डेप्रिसिएशन इतना ठोक दे रहे हैं इनको कि ये लोग बहुत नीचे गिर जा रहे हैं, वहीं पे दिक्कत हो रही है। तो अपन दूसरी सीधी कंपनी के बारे में जानेंगे, अडानी पावर, अपनी फेवरेट कंपनी मेरे को ये लगती है। इस पे, इस पे ही वीडियो बनाना था इसलिए मैं ये वीडियो लाया हूँ मेनली। तो पी रेशियो उससे भी कम है, इंडस्ट्री पी से भी कम है, डेट भी कम है कंपनी के कंपेयर किया जाए तो, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी ज़्यादा है, पेग रेशियो भी कम है, फिर प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छी खासी है, फिर आर ओ ई तो एक नंबर है, आर ओ सी ई भी ज़्यादा है, सबसे बहुत अच्छी चीज़ है। बट एक, एक और भी चीज़ें बता देता हूँ मैं आपको, फट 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 बताऊंगा बिना कोई टाइम बर्बाद किए। फिफ्टीन गीगावाट पुराना कैपेसिटी है, अभी बहुत ज़्यादा बढ़ गया, इनके, इनके दो प्लांट नए एक्सपैंड हो भी चुके हैं और दो प्लांट आज खरीद, दो दिन पहले ही खरीदे उन्होंने। मतलब टोटल मैं बोलूँ तो वो होगा अराउंड तीस चालीस हज़ार, तीस हज़ार करोड़ के आजू बाजू की बाइंग कर चुके हैं अभी तक। और एक तीस हज़ार करोड़ का प्लांट है के एस के महानदी, वो भी ये लोग प्लान कर रहे हैं खरीदने का। मतलब इनके फिक्स्ड एसेट्स बढ़ने ही वाले हैं, ये लोग बहुत सारा एक्सपेंशन प्लान करके बैठे हैं। ये देखिए कैसे एक्सपेंशन प्लान करके बैठे हैं। ये वन पॉइंट सिक्स गीगावाट का अल्ट्रा सुपर क्रिटिकल एमपी में चल ही रहा है, केपेक्स स्प्रेड ओवर ट्वेंटी एट तक बन जाएगा ये प्लांट। और ये plant will supply state one thousand two hundred thirty megawatt power supply agreement हो चुका है। पचपन सौ मेगावाट की कैपेसिटी ये लोग बढ़ाने वाले थे, वही बढ़ा रहे हैं ये लोग। पाँच पॉइंट पाँच गीगावाट के an expansion to take the total capacity to twenty two gigawatt, ये ट्वेंटी एट तक इनका वो है। तो ये, ये चीज़ अच्छी है। इनके पास लॉन्ग टर्म पावर एग्रीमेंट्स भी है eighty one percent, which is very good thing. And दूसरे थोड़े लीगल केसेस है जो इतना ख़राब नहीं करेंगे इसको, बट एक चीज़ है गाइस, वो ये लैंको अमरकंटक तो आप जान लीजिए, चलो लैंको अमरकंटक तो ये लोग ले लिए हैं, लैंको अमरकंटक इनका हो चुका है। और एक ग्रीन था, क्या नाम था, कोस्टल ग्रीन, हाँ कोस्टल एनर्जी या कोस्टल ग्रीन करके, वो भी ये लोग खरीद चुके हैं, ठीक है। तो दैट्स द डील. एनीवेज आगे बढ़ते हैं अपन, जानते हैं कंपनी के क्या है, ठीक है। मैं एक चीज़ बताऊंगा, प्यार हो जाएगा कंपनी से बिना कोई सोचे समझे चीज़। उससे दस परसेंट ज़्यादा इनका मार्जिन, ठीक है, दस परसेंट ज़्यादा है। सेल्स छः हज़ार करोड़ से अब साठ हज़ार करोड़ छूने वाली है, ठीक है। बट आप प्रॉफिट देखो, मैंने क्या बोला था, प्रॉफिट देखना, प्रॉफिट प्रॉफिट बीस हज़ार करोड़ है, उसका इक्कीस हज़ार करोड़ है, ठीक है। बट एक चीज़ बताऊंगा मैं आगे आके, फिक्स्ड एसेट्स कितने डिफरेंस है और ये लोग का ये क्यों गिरा है आप देख सकते हैं, बस वो अदर इनकम के चक्कर में अदर इनकम कम कर रहे हैं ये लोग, वही कंसिस्टेंट रखना चाहते हैं। अदर इनकम बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी अभी, that's why it fell, nothing else, कोई और रीज़न ही नहीं है इसका गिरने का, क्योंकि आप O P M, operating profit देखिए तो बहुत सही आ रहा है उसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट, और margin are at all time high, eight thirty eight percent equals to eighty H है इनका, ऑल टाइम हाई है अभी, ठीक है। That's a good deal. Compounded sales growth आप देखो fifty one percent, compounded profit growth nine percent, इसके चक्कर में ही गिर गई है और कुछ ही दिक्कत नहीं है इतनी खास। एनीवेज स्टॉक का प्राइस का जो सी ए जी आर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ते हुए दिख रहा है अपन को। R O E is at top right now, that's a good thing. And balance sheet अगर अपन देखिए तो मैं क्या बोल रहा था, उनके हैं दो लाख साठ हज़ार करोड़ के फिक्स्ड एसेट्स, तब जाके वो लोग बीस हज़ार करोड़ का नेट प्रॉफिट निकाल रहे हैं, ठीक है। और इसके पास सिर्फ सिक्सटी थ्री थाउजेंड करोड़ के एसेट्स हैं, ठीक है, सिर्फ सिक्सटी थ्री थाउजेंड करोड़, तब भी ये बीस हज़ार करोड़ निकाल रहे हैं, which is which comes out to be four times less, one fourth में ये लोग उतना ही प्रॉफिट निकाल रहे हैं, ठीक है। तो सोचो उनका जब ये एसेट्स दो लाख करोड़ टच कर लेगा तो ये लोग फोर टाइम्स कर देंगे अपने नेट प्रॉफिट को। This is just an expected number, इतना खास नहीं होगा, थ्री टाइम्स तो तब भी हो ही जाएगा एनी वेज, ठीक है। तो अभी बढ़ने क्यों वाला है मैं आपको वो भी बता रहा हूँ। बढ़ने इसलिए वाला है कि इन लोगों ने बहुत सारे प्लांट एक्विजिट कर लिए हैं, अभी न्यूज़ बता दूंगा वापस से आपको, प्लांट एक्विजिशन ही दिखने वाला है हर जगह। फिक्स एसेट्स बढ़े वो नेक्स्ट साल और बढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट साल के बैलेंस शीट में ये सीधा सेवेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ को क्रॉस कर जाएंगे, और वो क्रॉस करेंगे तो रेवेन्यू ग्रोथ आएगी अपन को, रेवेन्यू ग्रोथ प्रॉफिट ग्रोथ दोनों साथ में आ जाएगी। वही चीज़ है, मेरे को इसलिए कंपनी पसंद है। इसकी बोरिंग्स ये लोग कम कर पा रहे हैं फिक्स एसेट्स बढ़ाने के साथ। रिजर्व्स, ओ my God, इस कंपनी में मैं इसलिए अंधा बेट कर रहा हूँ और इस पर अंधा बेट करते भी रहूँगा, क्योंकि इसमें पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, अति ज़्यादा है। कैश फ्लो में पॉजिटिव हो चुके हैं, अच्छी चीज़ है। रेशियोज अपन देखिए तो कम कर चुके हैं लास्ट टाइम से, पहले से तो कम कर ही चुके हैं ये लोग, ठीक है, एटी फाइव पे ला चुके हैं। आगे बढ़ते हुए अगर अपन शेयर होल्डिंग देखें तो शेयर होल्डिंग थोड़ी गिरी है ओवर द ईयर्स, बट ये लोग फिर बढ़ा लिए यहाँ पे होल्डिंग वापस से, क्योंकि ये लोग फंड रेजिंग कर रहे थे। सत्तर से वापस सेवेंटी टू, सेवेंटी थ्री पे आ चुके हैं वापस से। तो that's a good deal. Promoter stake खरीद भी रहे हैं, बेच भी रहे हैं, जब जरूरत पड़ रही है सब कुछ कर रहे हैं, ये सब जरूरी होता है। F I Is over the years बढ़ा चुके हैं अपनी होल्डिंग, पंद्रह परसेंट पे कर चुके हैं ये लोग, ठीक है, दैट्स द थिंग. पंद्रह।
पंद्रह परसेंट पे हो गई है that's a good deal D I Is ने अपना स्टेक कम कर दिया over the years but public ने अपना बढ़ा दिया। ये थोड़ा सा मेरे को खराब लगता है बट एनीवेज अच्छी चीज़ है ये भी। एनीवेज अपन इंपॉर्टेंट देखें तो देखो अभी एक दिन पहले इसने दो कंपनीज को एक्वायर कर लिया पूरा, ठीक है, दो कंपनीज इसके हो गए। और महाराष्ट्र स्टेट ने इनको 1.6 गीगावाट का वो भी दिया है, अभी थोड़े टाइम पहले ही दिया है 15 सितंबर को। फिर इनको महाराष्ट्र, वो ये महाराष्ट्र लैंको अमरकंटक ये रहा, मैं बता रहा था जो, देखो ये रहा कोस्टल एनर्जी प्राइवेट लिमिटेड और लैंको अमरकंटक, दोनों ये लोग के हो चुके हैं पूरे। अभी लोग को जैसे फंक्शन करना है उसमें कर सकते हैं। And that is the only deal I am approving that this company will be the best. क्यों? ये देखो मैं वापस से बता रहा हूँ आपको कि ये देखो एक पहले कोस्टल एनर्जी का जान लेते हैं। कोस्टल एनर्जी के पास है इतनी कैपेसिटी 1.2 गीगावाट, ठीक है, 1.2 गीगावाट है इनके पास, और ये लोग ने खरीद लिया इसको पूरा अच्छे से। अब इसकी पूरी डिटेल्स आ चुकी है। एनीवेज ये लैंको अमरकंटक भी हो चुका है, ठीक है, कंप्लीशन ऑफ एक्विजिशन। यहाँ पे लैंको अमरकंटक के पास है six, six hundred megawatt plus one point three gigawatt, ये लोग सेटअप कर रहे हैं, ठीक है। तो मिला के ये होता है 2 गीगावाट के आजू बाजू, 2 गीगावाट प्लस one point two, one point two gigawatt जो भी था, 1.2 गीगावाट प्लस ये दोनों कंपनी जो भी एक्विजिशन हुई है, ये लोग अपनी कैपेसिटी को अदर लेवल्स पे ले जा रहे हैं। 15 गीगावाट से ये अभी थोड़े टाइम में ही कर लेंगे अपनी कैपेसिटी 18 गीगावाट, तो ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। वही चीज़ है, हर जगह अच्छा चल रहा है, तो Adani power is my top choice, ठीक है, फर्स्ट चॉइस रहेगी ये। तो आप भी एक बार चेकआउट कीजिए और देखिए आपको पसंद आ रही है कि नहीं कंपनी। एनीवे सीधा अपन बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट कंपनी के पास जो रहने वाली थी अपनी एन एच पी सी, ठीक है। एनएचपीसी में of course hydro power, national hydro power corporation limited, simple सा नाम और सिंपल सा काम, ठीक है, नाम से पता चल रहा है हाइड्रो पावर बनाती है कंपनी। थर्टी थाउजेंड करोड़ का ये है मार्केट कैप, मतलब वन थर्ड इनके पास डेट है कंपनी के पास। मार्केट कैप का इंटरेस्ट कवरेज रेशो बहुत सही है, plus point. PEG ratio high है, ठीक है, ओके नहीं, प्रॉफिट ग्रोथ माइनस में जा रही है, ये चीज़ मेरे को पसंद नहीं आई। इसके कंपटीशन मतलब गवर्नमेंट की दूसरी कंपनी एस जे वी एन करके वो थोड़ा इसमें हाई खेल जाती है, बट उसका पी भी हाई है, तो मैं पी थोड़ा देख के कर रहा था कि प्रॉफिट टू अर्निंग जस्टिफाइड रहना चाहिए, थोड़ा कम निकाल पा रही है R O E, R O C, ठीक है, डिविडेंड देती है company, of course industry P से कम है डिविडेंड वो सब, तो that's a deal. Anyways ये सेवन गीगावाट की कैपेसिटी बहुत पुराना है, अभी इनकी एट गीगावाट या नाइन गीगावाट हो भी चुकी है ये, ठीक है, एट टू नाइन गीगावाट हो चुकी है, तो वो we will look on to it. 25 power station है अक्रॉस 13 स्टेट। एनीवेज अपन देखेंगे आगे और जाते हुए अपकमिंग हाइड्रो प्रोजेक्ट्स। ये देखिए company is actively construction of 10 gigawatt और इनके पास अभी सिर्फ सेवन गीगावाट, टेन प्लस सेवन आप उड़ जाएगा ये स्टॉक, तब तक आप पकड़ नहीं पाएंगे स्टॉक को। वही चीज़ है, कैपेसिटी एडिशन कर लिया इन लोग ने, दस हज़ार करोड़ डाले एफ वाई ट्वेंटी फोर में, and F Y twenty five will add eight hundred megawatt and F Y twenty twenty six will add two two gigawatt. तो ये सब एक एक करके ये लोग साल में साल बढ़ाने वाले हैं, तो ग्रोथ रुकने नहीं वाली है। It commission this project on seven February, जिसकी वजह से रेवेन्यू ग्रोथ मिल गई इनको। And it has already commission three twenty megawatt in F Y twenty three also, which is cumulative commission capacity of seven hundred megawatt out of two gigawatt. तो वो भी है, सब कुछ बहुत सारे कैपेसिटी है, एमओयू इतने सारे साइन किए हुए हैं, आप पढ़ लीजिए एक बार पॉज करके वीडियो को, बहुत अच्छी चीज़ है। एनीवेज रिसीवेबल्स इनके पास है बहुत सारे, ट्रेड रिसीवेबल्स इनके पास छः हज़ार करोड़ के ट्रेड रिसीवेबल्स हैं, मतलब इनको उतना आना बाकी है पैसा, ठीक है। तो वही चीज़ है, ऑफर फॉर सेल भी गया था अभी, बी फोकस, ये लग, ये लोग का फोकस यहाँ पे देख लो आप। आउट ऑफ टेन गीगावाट ये लोग capacity is for one point one gigawatt solar के लिए टेन गीगावाट में से, एंड two thousand two gigawatt और कैपेसिटी सोलार में वो राजस्थान के लिए है। About nine gigawatt, uh, solar project is under tender and pipeline, including in, as an intermediary product. तो ये सब बहुत सारी चीज़ें इनके पास पाइपलाइन में बहुत सारे ऑर्डर्स हैं ये लोग के पास, ठीक है। चलिए इनके रेवेन्यू और प्रॉफिट ग्रोथ देखते हैं। बढ़ना चाहिए रेवेन्यू तो अपन को रेवेन्यू ग्रोथ तो दिख रहा है, बट यहाँ पे डिक्लाइन हो गया रेवेन्यू क्योंकि ये हाइड्रो पावर है, मैं थर्मल पावर की बात कर रहा हूँ और मेनली रिन्यूएबल पावर, ये दोनों का स्कोप ज़्यादा है हाइड्रो सभी के लिए, बट हाइड्रो में भी इन्वेस्ट करना ज़रूरी हो चुका है। That is the deal. Anyways net profit अपन देखिए तो ऑल टाइम हाई पे तो नहीं है, बट अच्छा खासा नेट प्रॉफिट निकाल रहे हैं। ईपीएस भी अपना ठीक ठीक मेंटेन करके रखें। मैं इससे अच्छा एच का एक ओवर लुक दूंगा आपको, ज़्यादा अंदर घुसेंगे नहीं, इसके भी ऊपर ऊपर से ही पढ़ेंगे अपन। बस ये चीज़ है, देखो चालीस हज़ार करोड़ के फिक्स एसेट्स बना रही है, वही चीज़ है वहाँ पे तो आप देख के डाल ही सकते हो कि ऑफकोर्स इनके डबल होने वाले, डबल के ट्रिपल होने वाले हैं यहाँ से फिक्स एसेट्स। वही चीज़ है, देख के डालो। रिजर्व्स ग्रो कर रहे हैं, बोरिंग्स भी ग्रो कर रही है, ठीक ठीक चल रहा है, चलता है इतनी बोरिंग्स ग्रो करना। एनीवेज आगे बढ़ते हुए अगर अपन देखें, कैश फ्लोज पॉजिटिव है, कैश पॉजिटिव कंपनी है, good thing. Anyways ratios are high because of hydro power only, that's the only deal. Over the over the quarters promoters की होल्डिंग यहाँ पे गिरते हुए दिखी क्योंकि ये लोग फंड रेजिंग किए थे, ऑफकोर्स फंड रेजिंग किए थे ये लोग यहाँ पे, जिसमें अपन देख पा रहे हैं कि ये लोग डाइल्यूशन के, नहीं नहीं सॉरी ऑफर फॉर सेल किए थे, हाँ, क्योंकि यहाँ पे अपन को डाइल्यूशन दिख रहा है पब्लिक की तरफ, तो वही चीज़ है यहाँ पे सबने थोड़ा थोड़ा डाइल्यूट कर लिया स्टेक, वो चीज़ अच्छी नहीं लगी बट ठीक है चलता है। ऑफकोर्स एफ आई आई ने अपनी हाईएस्ट होल्डिंग बना ली है, तो दैट्स अ गुड डील। यहीं पे इसका ख़त्म करेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं देंगे इसको। इन्होंने रिन्यूएबल प्रोजेक्ट्स के लिए एक वेंचर डाल दिया है, एपेनगो जो भी है उस कंपनी के साथ एक बार देख लेते हैं अपन ऊपर के लिए। तो इनका क्या रहने वाला है, इसमें सोलार फ्लोटिंग प्रोजेक्ट्स लेने वाले हैं, विंड प्रोजेक्ट्स रहने वाले हैं, बहुत सारी चीज़ें रहने वाली है। तो ये है क्या, ऑफकोर्स ये दस लाख ओके वन करोड़ की ऑथराइज शेयर कैपिटल रहेगी कंपनी की। एंड हाँ ये रहे यहाँ पे प्रोजेक्ट्स आ गए इनके। तो ये प्रोजेक्ट्स करने वाले हैं। First name is young यगांती पीएसपी जो एक गीगावाट का रहेगा, और एक रहेगा राजू पलेम पीएसपी जो एट एट हंड्रेड मेगावाट का रहेगा। तो 1.8 गीगावाट के लिए इन लोगों ने जॉइंट वेंचर फॉर्म किया है, which is a good deal. Fifty fifty रहने वाला है जॉइंट वेंचर, वो भी जान लीजिए। तो सिक्स हंड्रेड इसमें से जो नाइन हंड्रेड मेगावाट होगा वो एन एच पी सी को मिलेगा, ठीक है, उसका फ़ायदा। That's a deal. यहाँ पे ख़त्म करते हैं अपन। ये और एक चीज़ मेन थी तो मैंने बोल दिया seven thousand three hundred five fifty gigawatt के लिए एनर्जी स्टोरेज कैपेसिटी के लिए इनको एम ओ यू मिल चुका है। तो that's a good deal. खत्म करते हैं यहीं पे एन एच पी सी का। अब अपन आते हैं पावर ग्रिड पे, एक बार के लिए पावर ग्रिड डिसाइड कर लेते हैं अपन। ये है ट्रांसमिशन के लिए, ऑफकोर्स मैं एक बार ऊपर ऊपर क्या बता देता हूँ। डेट हाई है कंपनी पे, interest coverage ratio is okay, PEG ratio high है थोड़ा सा, प्रॉफिट ग्रोथ इज बहुत average, R O C R O is average. मैं इसलिए अडानी पावर को प्रेफर करता हूँ इन सबके ऊपर। डिविडेंड अच्छी है, यील्ड एंड इंडस्ट्री पी से कम है पी, ठीक है, इतना ऊपर का जान लिए अपन। एंड now अपन देखेंगे स्ट्रॉन्ग ऑपरेटिंग एफिशिएंसी, ठीक है, अपन एफिशिएंसी देखें तो 99.76 से 99.82 ये लोग ले गए, 99.76 आ चुके हैं और उससे भी ऊपर होगी। ये पुराने डेटा है तो पुराने डेटा पे इतने फोकस नहीं करेंगे क्योंकि इन्होंने बहुत ज़्यादा बना लिया है। मैं आपको टोटल इनका क्या ही बताऊँ, बहुत ज़्यादा है, ठीक है, वन ईयर पहले का डेटा है तो अपन ये स्टडी नहीं कर सकते। बड़े लोग हर जगह टेलीकॉम सेक्टर, फिर इंटरनेशनल प्रेजेंस भी है इनके पास, फिर इनकी इनविट मोनेटाइजेशन दूसरे टाइप का वो है सिस्टम, ठीक है, कंसल्टेंसी से कमाते हैं लोग, ट्रांसमिशन तो है ही है इनका, एंड डोमेस्टिक क्लाइंट्स इनके हैं और इंटरनेशनल प्रेजेंस अलग अलग है, मतलब एशिया अफ्रीका हर जगह के काम भी करते हैं। एन एच ए आई है, सी पी एस सी है, N is good thing, but transmission से मेन कमाते हैं तो मैं ट्रांसमिशन कंपनी में गिनता हूँ इसको। एनीवेज आगे बढ़ते हैं, अपन जानते हैं पी एन एल कैसा दिख रहा है अपन को। पी एन एल ग्रोइंग दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, वही मेन चीज़ है। Sales over the years grow कर चुकी है बट कंसिस्टेंट रह गई है तीन टाइम से अभी, तो that's not a good deal क्योंकि इसके जैसे कंसिस्टेंट अपन को नेट प्रॉफिट भी दिख रहा है, तो ये ग्रोथ नहीं दिखा पा रही कंपनी अभी के लिए, but on the long term growth आ जाएगी। टेंशन नहीं लेने का अपन को, आगे बढ़ने का, फिक्स्ड एसेट्स देखने का अपन को, फिक्स्ड एसेट्स कम हो चुके हैं और इतना सी डब्ल्यू आई पी नहीं है, इसलिए मैं ये कंपनी को ज़्यादा प्रमोट नहीं करता, सपोर्ट नहीं करता, कम लग रहा है इसलिए मैं ज़्यादा नहीं घुसूंगा। आपको समझ जाना चाहिए क्या है, मैं क्यों हट गया। कैश फ्लो नेगेटिव कंपनी है और दूसरा हायर इनके हाई हैं data capital cash conversion cycle भी, एंड शेयर होल्डिंग पैटर्न जो है वो ओवर द ईयर्स ये लोग ने वो कर लिया है। एनीवेज प्रमोटर्स ने अपनी सेम रखी होल्डिंग, एफ आई आईज ने अपनी होल्डिंग को भी सेम रखा है, बढ़ाया था गिरा दिया वापिस। डी आई आईज ने ओवर द ईयर्स अपनी होल्डिंग बढ़ा ली है एंड पब्लिक ने कम करवा ली है। अगर डी आई आई इतना ट्रस्ट कर रहे हैं तो कुछ तो होगा कंपनी में। एनीवेज मैं आपको मेन चीज़ बता देता हूँ, ये बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में वो लेती रहती है, ठीक है, फाइन वो ले रहती है, क्या बोलते हैं इसको, हाँ बिडिंग के लिए वो रहती रहती है। तो one two three four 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 projects हैं अभी, उन सब में इन्होंने ले लिया है पार्ट। अब देखते हैं उनको कितने डिक्लेयर होते हैं कि नहीं होते, उनको मिलते हैं कि नहीं मिलते। इसलिए तो ये इसमें थोड़ा फ़ायदा दिखता है मेरे को, तो मैं बता दिया आपको। एक टाटा पावर आखिरी कंपनी थी तो मैं बोला कि इस पर भी कर ही लेते हैं। इनका एक ही चीज़ है ये, तो ये देखो बस आप, ये लोग प्लान कर रहे हैं 500 गीगावाट बाय 2030, ठीक है। तो इसके मतलब ये लोग 45 गीगावाट पर ईयर ऐड करने वाले हैं, इसलिए इसका है ना पी बहुत हाई है, क्योंकि ये लोग फ्यूचर ग्रोथ पे लोग पैसा डालने लग गए हैं। पेग रेशियो ठीक लग रहा है मेरे को, डाउन है। Interest coverage ratio is okay in the sector, ज़्यादा अच्छा नहीं है तो मैं नहीं बोलूँगा। ये दोनों भी बहुत एवरेज निकाल रहे हैं। प्रॉफिट ग्रोथ इज एवरेज, ठीक है, मतलब एवरेज एवरेज कंपनी लगती है मेरे को ऊपर से। ये लोग बहुत सारा काम किए हैं, आप देख लो ऊपर ऊपर से, मैं क्योंकि इस पर रिसर्च भी नहीं करने वाला था, मेरे को बस ये कंपनी पर्सनली पसंद नहीं आती इतनी ज़्यादा, वही आपने देख लिया होगा। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं, सीधा प्रॉफिट एंड लॉस पे बढ़ते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस तो मैं बताया आपको, इन सब कंपनी का तो ग्रो ही करना है, तो ग्रो है टॉप में है अभी, प्रॉफिट भी टॉप में अभी, वही चीज़ है, बता दिया था पहले ही, ये सब का ग्रो करेगा, गिरेगा नहीं कभी, वही चीज़ है। बैलेंस शीट अपन देखें तो बैलेंस शीट में ये लोग ठीक ठीक एडिशन ही कर पा रहे हैं, इतना खास तो एकदम भक्कम तो नहीं बढ़ा ले रहे कि लोग पगला के डाल दे पैसा, ठीक ठीक ही बढ़ा पा रहे हैं। अडानी पावर का डायरेक्ट कंप्यूटर है ये, और अगर अडानी ग्रीन को मैं मिला दूं और अडानी एनर्जी सोल्यूशन को, तो Adani is a bigger player in energy sector, ठीक है, वो सबसे बड़ा प्लेयर है पूरे एनर्जी सेक्टर का, ठीक है, तो आप उसको देख के ज़रूर एक बार जानिएगा। एनीवेज रिजर्व्स ग्रो कर रहे हैं, अच्छी चीज़ है, बोरोइंग्स कंसिस्टेंट है ओवर थ्री क्वार्टर्स, तो मतलब नहीं है, मतलब इतना खास नहीं लगा मेरे को अच्छी चीज़। अभी आगे बढ़े तो कैश फ्लोज नेगेटिव है ये कंपनी, तो मेरे को वो चीज़ अच्छी नहीं लगी। एनीवेज अब आखिरी चीज़ अपन देखेंगे कि इसकी शेयर होल्डिंग परसेंटेज क्या है। तो ओवर द क्वार्टर्स ये लोग स्टेबल कर लिए हैं, over the quarters F I A थोड़ा सा गिरा चुके हैं, over the quarters D I Is have also put their holdings down. तो गाइज आज की वीडियो यहीं पे कंक्लूड करते हैं और मैं अपना कंक्लूजन आपको बताता हूँ। मेरे को बेस्ट कंपनी कौन सी लगती है और क्यों लगती है आप सबको पता चल गया है। ऑफकोर्स मेरे को अडानी पावर बेस्ट लगती है, इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया था। और आप इसके सब डेटाज देखिए, अच्छा खासा प्रॉफिट ग्रोथ मिल रहा है, अडानी ग्रीन जितना नहीं मिल रहा है, ठीक है, टाटा पावर से ज़्यादा मिल रहा है, जे एस डब्ल्यू को सबसे ज़्यादा मिल रहा है क्योंकि इनके हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर पा रहे हैं। इसके लिए एन टी पी सी की प्रॉफिट ग्रोथ अच्छी है तो मैं मानता हूँ वो कंपनी अच्छी है, बट नहीं है इतना परफॉर्मिंग नहीं दे पा रही मेरे को परफॉर्मेंस। आप देखो आर ओ सी कोई अडानी पावर से अच्छा निकाल ही नहीं पा रहा, उसके पूरे सेक्टर में कोई अच्छा नहीं निकाल पा रहा उससे। ये चीज़ उसको अपर हैंड देती है, उससे जितना पेग रेशियो किसी का कम है भी नहीं, ये भी अपर हैंड दे देती है इस कंपनी को। एंड इंडस्ट्री पी से सबसे कम इसका पी है, तो ये भी अपर हैंड देती है। तो company the first rank is this company, second मेरी एन टी पी सी है, थर्ड मैं इसको एन एच पी सी को लूँगा, एंड फोर्थ ऑफकोर्स मैं अडानी पावर, टाटा पावर और जेएसडब्ल्यू दोनों को मैं फोर्थ में लूँगा। और अडानी ग्रीन तो मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ, बहुत हाई पी रेशो पे ट्रेड कर रही है। आप फ्यूचर ग्रोथ पे लगा रहे हो बट एक फ्यूचर ग्रोथ आनी भी चाहिए, तो कोई सेंस नहीं मारेगा। दैट्स द डील गाइस। आज यहीं पे वीडियो खत्म होती है। इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने ट्रेडर फ्रेंड्स के साथ, उनको भले ही टाइम मार्क्स दे दीजिएगा कि यहाँ पे इसी टाइम से देखो, यही कंपनी अच्छी है तो इसी टाइम से देखो, वो चीज़ है। तो आप टाइम मार्क्स दे देंगे तो उनको शायद फायदा हो जाए। दैट्स द डील. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, safe investing, do follow me for updates just like this.